बिल्कुल आज इंद्रा गांदी नहर पे वन और अभ्यारणों पे बांगों पे चर्चा हुई है मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं सिमांत के उच्छेतर से आता हूं जहां पर इंद्रा गांदी नहर की कल्पना जहां के लिए 1957 में की गई 1957 में जब इंद्रा गांदी नहर सिंचाई परियोजना की कल्पना की गई ती तब यह सोचा गया था कि देश के आखरी इससे तक हम पानी पहुंचाएंगे 1980 में जैसल मेर के मौनगट में पानी आया और 1980 से लेके आज तक चुमाली साल तक मेरा छेत्र नहर की इंतजार में आस लगाए बिठा परदेश की सरकार से मैं आप सभी के मादिन से निवेदन करूंगा कि इंद्रा गंधी नहर परियोजना का जो एक्स्टेंशन रुका हुआ है आप जल्दी से जल्दी करवाएं ताकि सीमांत के उन लोगों को पानी मिल सके आपको बताना चाहूंगा कि जैसल मेर के गुंजनगट गाओं के बाद में इसका एक्स्टेंशन नहीं हुआ और सीम है उसका एक्स्टेंशन रुकने का जो मुख्य कारण है वो मुख्य कारण डीनपी है डेजट नेसल फार्क आपको बताना चाहूंगा कि 1980 में एक नौटिफिकेशन आया और उस नौटिफिकेशन के बाद में डीनपी छेतर को नोटिफाई किया गया डीनपी छेतर के अंद 185 राजसों गाउं इसके अंदर है आप विश्वास मानेंगे कि 1980 के बाद में ना आबालती भूमी बढ़ी ना किसी तरीके का नाया डवलप्मेंट हुआ आज कि वन और ब्यारन की भी बात हो रही है मैंने आज सरकार से निवेदिन भी किया है मंत्री जी से भी निवेदिन वहां के किसानों को किसी भी तरीके का किसी सी रन उठाने की कोई सुईदा नहीं दी गई है वो रन नहीं उठा सकते वो कोई लॉन नहीं ले सकते वो बेच नहीं सकते वो किसी भी जमीन को अस्तांत्रित नहीं कर सकते कई सारी यसी समय आगे आ रही है तो इन सब तमाम जब परीक्सा होती है तो एक दिन की निए जब मुबाइल टावर को ब्लॉक किया जाता है इंटरनेट को बंद किया जाता है तो हमारे युवा भाई खाना भी न छोड़ देते हैं उस इस्तिति में आप सोचिए आप विचार कीजिए आप कलपना कीजिए कि साब उन लोगों किसाब उनके क्या हाल होंगे जो पिokiक्षत्र साल से बिजली का इंतजार कर रहे हैं उनकी की बात करते हैं किसाब एक दिन अगर सहर में पानी का पानी की सप्लाई ना हो तो लोग सडकों पρεί आ जाते हैं जहां तक आ जादि के बात तक जहां पर अभी तक उन्छाई उनके क्या हाल हो वाकई इस्तती बहुत ही जादक जादा बयानक है मैं कहना चाओंगा मंत्रीजी से भी मैंने मंत्रीजी से भी निवेदन भी किया कि एक बार आप आएं और उस छेत्र को देखें आप देखेंगे कि भारत माला जैसा प्रोजेक्ट वहां पर जाके रुग गय नरंदा और इंद्रा गांधी नहर परियोजना का जो मिलाने का एक जो सपना था वो मुझे लगता है कि सपना ही रह जाएगा अगर हमने मजबूत इच्छा सक्ती के साथ काम नहीं किया तो परिवर्तन नहीं आ पाएगा तो बड़ी भयाने किस्तिति है उस छेतर की अगर कोई आस्पिटल नहीं है और रोड़ें भी नहीं कई बार जचा और बच्चा तोनों की मिर्टी हो जाती है वाके इस्तितियां बहुत खराब है मैं आपको निवेदन करना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से मैं उन गाओं का नाम लेना चाहूंगा जिन गाओं का नाम इस राजदानी में आज तक किसी ने नहीं लिया गड़रा रोड की गड़रा रोड आपको बता दूं की सिमांत की आखरी पंचाय समिती है और गड़रा रोड से एक किलोमेटर बाद इंटरनेशनल बॉर्डर सुरू हो जाता है उस गड़रा रोड के बोई नोर्ड़डी सम द्सकापार हापिया फांग्ली चंधनिया बनियाली चोथीयाली घडीन सेला दिंकानिक बस्ती बच्चिया पुञाज का पार सरगवाधा द्राबादा गडगारी मठर रानी पते कापार गपणार सांधार की सीमाईly पर जरूरत है उन शेत्र को आगे तक ले जाने की बिजली नहीं पहुंची पेजल नहीं है आपादी भूमी नहीं है किसी भी तरीके की कोई सुईदा नहीं पहुंची तो परियावन की मांगों पर सबसे बड़ी मांग मुझे लगता है हमारी है और इंडरा गांदी नहेर्व सिंचाई-परियोजना की बात हो रही थी तो इंडरा गांदी में एक्स्टेंशन होना चाहिए और सीमान्त के आखरी गाउं तक पानी पहुंचना चाहिए आपके माद्यम से पुना मैं मंत्री जी से निवतन भी करूंगा कि एक बार आप बहुत सविदन सील है एक बार आप उस छेत्र का जायजा ले और निश्यत रूप से हम सब मिलके प्रयास के साथ में एक बदला उलाएंस बहुत बदलाएंस बहुत बदलाएंस